जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है आप लोगों के? आशा करते हैं कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो incometax की अगर हम बात करें तो incometax में हम लोग income under the head of the salary पढ़ रहे हैं और ये आपका तीसरा लेक्चर है जिसको आप लोग आज पढ़ने जा रहे हैं। लेक्चर टू की अगर हम बात करें तो लेक्चर टू में अगर ध्यान से अगर आप थोड़ा सा चलिए रिवीजन कर लेते हैं तो लेक्चर टू की अगर हम बात करें तो बेटा लेक्चर टू में हमने आपको अलाउंसेस के बारे में समझाया था और मैंने ये भी बताया था कि अलाउंसेस आपके तीन तरीके के होते हैं। एक आपका पार्टली होता है, एक आपका फुल्ली होता है और एक आपका क्या होता है, एग्जेम्प्टेड होता है। फुल्ली की अगर हम बात करें यानी फुल टैक्सेबल में dearness allowances, entertainment allowances, over time, city compensatory, medical, interim, project, tiffin, uniform, cash, non practising ward and servant, water and night allowances आते हैं। और जब आप पार्टली की बात करते हैं तो पार्टली में आपका House Rent Allowances और इंटरटेनमेंट अलाउंसेस के साथ साथ children education allowances, hostel allowances, आपका transportation allowances for the transport employee, medic, underground, trouble area, ये सारे अलाउंसेस आते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी जो हमें पढ़ना है, जो अभी हम पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं, House Rent Allowance पढ़ रहे हैं। इसकी कैलकुलेशन हम सीख रहे थे। तो इसकी कैलकुलेशन के लिए आपको चार पॉइंट याद रखने हैं क्योंकि ये आपके एग्जेम्प्टेड अमाउंट को कैलकुलेट करने के लिए हेल्प करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है आपका एक्चुअल एचआरए जो आपको रिसीव हुआ है। दूसरा है आपका rent paid minus ten percent of a salary और तीसरा पॉइंट है आपका फोर्टी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट ऑफ द सैलरी। और सैलरी की अगर हम बात करें, अगर हम किसकी बात करें, सैलरी की बात करें, तो सैलरी के लिए मैंने आपको पाँच पॉइंट याद करवाए थे, सॉरी चार पॉइंट आपको याद करवाए थे। और वो चार पॉइंट आपके क्या थे कि भैया आपका एक्चुअल, अ, बेसिक सैलरी क्या है, आपका बेसिक सैलरी क्या है, बेसिक सैलरी के साथ साथ आपका डीएस क्या है, आपका डीए क्या है और डीए कौन सा अंडर द टर्म्स वाला, और कमीशन वो भी कौन सा आपका फिक्स परसेंटेज वाला। यानी ये चार पॉइंट आपको याद रखने हैं for the calculation of the salary of the House Rent Allowances. तो आज की कड़ी में हम इसी के आगे बात करेंगे, इसी को लेकर चर्चा करेंगे और कई सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिससे आपके मन में जो, अ, कसमकस है वो सारी कसमकस एचआरए को लेकर समाप्त हो जाए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपका पहला क्वेश्चन।
पहला क्वेश्चन आपसे कहता है कि calculate the house taxable house rent allowances in the following cases. कौन से केसेस हैं अभी धीरे धीरे हम लोग उसको देखते रहेंगे। फिलहाल अभी केस नंबर वन आप देखने जा रहे हैं और केस नंबर वन क्या कहता है कि Shri Vikas is the government employee. Shri Vikas is the government employee, eight हज़ार, आठ हज़ार पर मंथ इनको क्या रिसीव हो रहा है, सैलरी रिसीव हो रहा है। डियरनेस की अगर हम बात करें तो डियरनेस कितना रिसीव हो रहा है आपका, दो हज़ार पर मंथ रिसीव हो रहा है। क्या इस क्वेश्चन में डियरनेस के आगे क्या under the terms of employment लिखा है क्या? आंसर है नहीं sir, under the terms of employment नहीं लिखा है। ठीक है, फिर आगे क्वेश्चन कहता है ही रिसीव पाँच सौ रुपया per month as a house rent allowances, he live in own house. अगर आपको याद हो बेटा तो मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी एम्प्लॉयर अपने घर में रह रहा है, अगर कोई भी एम्प्लॉयर कहाँ रह रहा है, अपने घर में रह रहा है, तो उसको जो भी एच आर ए मिलेगा वो पूरी तरीके से क्या होगा, टैक्सेबल होगा। वो पूरी तरीके से क्या होगा, टैक्सेबल होगा। यानी जो मिस्टर विकास को पैसा मिल रहा है एच आर ए का, मिस्टर विकास को एच आर ए का पैसा मिल कितना रहा है भाई, पाँच सौ गुणे बारह यानी बारह पंचे साठ, तो ये छः का छः हज़ार पूरा का पूरा आपका क्या रहेगा, फुल्ली टैक्सेबल रहेगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्यों? क्योंकि ये अपने घर में रह रहे हैं। ठीक है, किराए के मकान में होते तो फिर हम एग्जम्पशन निकालते, लेकिन ये खुद के घर में है तो इनको पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ेगा, इस छः हज़ार पे पूरा का पूरा टैक्स देना पड़ेगा। बात क्लियर हो गई? चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि आ, मिस्टर श्री विजय, हाँ वो क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ठीक है, आपके मन में आएगा सर क्वेश्चन सॉल्व हो गया, हाँ भैया सॉल्व हो गया। आगे देखो, फिर कहता है क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन देखिए, कहता है मिस्टर श्री विजय एम्प्लॉय हैं अपने एक कंपनी के और रहते कहाँ पे हैं ये, आगरा में। छः हज़ार, माफ़ करिएगा, नौ हज़ार पर मंथ इनको सैलरी रिसीव हो रही है। डीए की अगर हम बात करें तो DA under the terms of employment कितना है आपका, तीन हज़ार है। House Rent Allowances कितना है आपका, आठ हज़ार आठ सौ रुपया है। और एक्चुअल रेंट पेड कितना है आपका, पंद्रह सौ। और ये क्वेश्चन नहीं कह रहा है कि ये अपने घर में रह रहे हैं या किसी दूसरे घर में रह रहे हैं। अरे भाई रेंट पे कर रहे हो तो मतलब दूसरे के घर में ही तो रह रहे हो। ये समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चलिए अब आपको एच आर ए निकालना है। तो भैया ज़रा बताइए आपको एच आर ए कितना रिसीव हो रहा है, एच आर ए कितना रिसीव हो रहा है सर, आठ हज़ार आठ सौ गुणे क्या आपका बारह, कितना आएगा आपका?
आठ हज़ार आठ सौ गुणे बारह, ये आ जाएगा आपका एक लाख छप्पन सौ। अब इसमें से लेस करिए एग्जम्पशन, ठीक है, इसमें लेस करेंगे क्या आपका एग्जम्पशन। तो एग्जम्पशन के लिए आपको क्या बनाना पड़ेगा बेटा, वर्किंग नोट। चलिए फिर वर्किंग नोट बनाते हैं हम लोग। Calculate the amount of exempted HRA. पहला कंडीशन क्या था आपका, एक्चुअल एचआरए। पहला कंडीशन क्या था आपका, actual HRA. Actual HRA तो आपने लिख ही लिया है, वन, वन लाख फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। दूसरा क्या था आपका, टेन पर, uh, rent paid minus ten percent of salary, rent paid minus ten percent salary. तो रेंट पेड तो हमको पता है, रेंट पेड कितना हुआ है ज़रा बताएंगे आप मुझे। रेंट पेड हुआ है आपका पंद्रह सौ गुणे बारह, पंद्रह सौ गुणे बारह अठारह हज़ार। कितना हुआ है, अठारह हज़ार। चलिए टेन परसेंट ऑफ सैलरी निकालते हैं। अब उसके लिए सबसे पहले आपको क्या ज-, पता होना चाहिए, salary for H R A, salary for H R A, चार पॉइंट याद रखना है। क्या, बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी कितनी है आपकी इनकी, नौ हज़ार गुणे बारह। फिर डीए कितना है, तीन हज़ार गुणे बारह। क्या कोई डीएस है? नहीं है सर। क्या कोई फिक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन है सर? क्या नहीं। ज़रा बताएंगे कितना आएगा यहाँ पे, नौ हज़ार गुणे बारह, one zero eight triple zero, तीन हज़ार गुणे बारह, छत्तीस हज़ार, बाकी तो है नहीं तो दोनों जोड़ लीजिए।
ये आ गया आपका एक लाख चौवालीस हज़ार। रेंट पेड आपका कितना था? अठारह हज़ार, ठीक है, माइनस एक लाख चौवालीस हज़ार का दस परसेंट कितना आ जाएगा आपका? चौदह हज़ार चार सौ। कि भैया सैलरी आपने कितनी निकाल ली? सैलरी कितनी निकाली है आपकी? एक लाख चौवालीस हज़ार ना, तो एक लाख चौवालीस हज़ार का दस परसेंट निकालोगे कितना आएगा? चौदह हज़ार चार सौ। माइनस करो अठारह हज़ार से, कितना आ जाएगा ये? छत्तीस हज़ार। अब माफ़ करिएगा छत्तीस सौ। पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन, अब तीसरी कंडीशन। ये रह कहाँ रहे हैं ये बताइए? आगरा में। तो क्या ये मेट्रो सिटी है? आंसर है नहीं। तो अगर ये मेट्रो सिटी नहीं है तो इनके लिए कितना परसेंट होगा? फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी। कितना होगा आपका? Forty percent of salary. तो एक लाख चौवालीस हज़ार का चालीस परसेंट कितना आ गया? Five seven six double zero. अब इन तीनों में ज़रा बताइए सबसे कम कौन सा है? इन तीनों में सबसे कम कौन सा है आपका? सर छत्तीस सौ। तो यही छत्तीस सौ आपका क्या हो जाएगा? एग्जेम्प्ट हो जाएगा। यही छत्तीस सौ आपका क्या हो जाएगा भैया? एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बात समझ में आ गई? ज़रा बताएंगे, अब माइनस करके ज़रा बताइए कितना आएगा। यहाँ पे छत्तीस सौ लिखिए आप लोग, ठीक है। जहाँ पे एग्जम्पशन वर्किंग नोट आपने लिखी है वहाँ पे अब आप क्या लिखिए? छत्तीस सौ और माइनस करके बताइए कितना आएगा। One zero two triple zero. लीजिए, ये आ गया आपका taxable H R A, house rent allowances. बताइए समझ में आ गया आप लोगों को? ठीक। तो देखो एक चीज़ जानो, incometax बहुत इजी है, बस आपको अगर रूल याद है ना तो इजी है, और अगर रूल नहीं याद है तो फिर कठिन है। एक चीज़ जान लीजिए, और अगर रूल अच्छे से याद करोगे तो याद हो ही जाएगा। चलो इसी बात पे एक और क्वेश्चन देखते हैं। कहता है कि Shri Neeraj is the employee of a company in a Mumbai. अब ज़रा बताओ, अगर मुझे इनका एच आर ए निकालना पड़ा तो फोर्टी परसेंट लेंगे कि फिफ्टी परसेंट लेंगे? फिफ्टी परसेंट लेंगे, क्योंकि ये मेट्रो सिटी में रहते हैं।
सैलरी कितनी है इनकी? बीस हज़ार पर मंथ है। डीए कितना है आपका? तीन हज़ार। लेकिन क्या यहाँ पे अंडर द टर्म्स दिया है क्या? नहीं दिया। तो क्या आप सैलरी के कैलकुलेशन में डीए को इस बार लोगे? नहीं लेंगे सर, क्योंकि अंडर द टर्म्स नहीं दिया है तो हम नहीं लेंगे। House Rent Allowance कितना है आपका? पच्चीस सौ। कमीशन ऑन सेल कितना है? ये देखिए फिक्स परसेंटेज दे दिया, दो लाख का पाँच परसेंट। फिर रेंट आपने कितना पे किया है? तीन हज़ार। आइए कैलकुलेट करते हैं। तो एच आर ए कितना मिल रहा है आपको? पच्चीस सौ पर मंथ। पच्चीस सौ गुणे बारह कितना आएगा आपका? तीस हज़ार। कितना आ गया? तीस हज़ार। अब इसमें से लेस करिए एग्जम्पशन, लेस करिए भाई। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। चलिए बनाते हैं फिर। पहला कंडीशन क्या था? एक्चुअल एच आर ए। जब भी, भी आप वर्किंग नोट बनाइए तो पूरा लिखिए ताकि लिखते लिखते आपको याद हो जाए। तो एक्चुअल एच आर ए कितना हो गया आपका? तीस हज़ार। दूसरा क्या है आपका? Rent paid minus ten percent of salary. Rent paid तो पता ही है हमको, तीन हज़ार। तीन हज़ार गुणे क्या कर देंगे? बारह कर देंगे। कितना आ जाएगा आपका? तीन हज़ार गुणे बारह, बारह तिया छत्तीस। कितना आ गया आपका? छत्तीस हज़ार। Minus ten percent of salary. इसके लिए आपको सैलरी निकालना पड़ेगा। तो salary for H R A कितने पॉइंट थे बेटा? चार। क्या था? बेसिक सैलरी। फिर क्या था? डियरनेस सैलरी। फिर क्या था? डीए, वो भी कौन सा? अंडर द टर्म्स वाला। और फिर क्या था? Fix percentage of commission. तो बेसिक सैलरी कितना दे रखा है? बीस हज़ार पर मंथ। तो बीस हज़ार गुणे बारह करेंगे कितना आ जाएगा? दो लाख चालीस हज़ार। कितना आ जाएगा आपका? दो लाख चालीस हज़ार। कर लीजिए, बीस हज़ार गुणे बारह, दो लाख चालीस हज़ार। डियरनेस सैलरी नहीं दिया है तो नील। डीए लेंगे नहीं क्योंकि ये अंडर द टर्म्स है नहीं, ठीक है, तो ये भी क्या हो गया? नील। कमीशन ले लेंगे क्योंकि दो लाख का पा-, फिक्स परसेंटेज कितना है? पाँच परसेंट। तो दो लाख का पाँच परसेंट कितना आएगा? दो लाख का पाँच परसेंट कितना आ गया आपका? दस हज़ार। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? दो लाख पचास हज़ार। तो दो लाख पचास हज़ार का दस परसेंट अगर लेंगे तो कितना आ जाएगा आपका? पच्चीस हज़ार आ जाएगा। कितना आ जाएगा आपका? पच्चीस हज़ार। अब छत्तीस हज़ार माइनस पच्चीस हज़ार करेंगे तो कितना आएगा आपका?
ग्यारह हज़ार। कितना आ गया आपका? ग्यारह हज़ार। और तीसरी कंडीशन क्या कहती है? फोर्टी या फिफ्टी। तो इस बार इनके लिए ये रहते कहाँ हैं? मुंबई में। तो कितना लेंगे इनका हम? Fifty percent, fifty percent of salary. तो दो लाख पचास हज़ार का फिफ्टी परसेंट कितना आ जाएगा आपका? एक लाख पच्चीस हज़ार। तो बताइए विच एवर इज़ अ लेस, ग्यारह हज़ार। तो ग्यारह हज़ार आपका क्या हो जाएगा? एग्जेम्प्ट हो जाएगा। यहाँ पे ग्यारह हज़ार ऐसे क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए। लीजिए टैक्सेबल अमाउंट आ गया आपका, तो तीस हज़ार माइनस ग्यारह हज़ार, उन्नीस हज़ार आपका टैक्सेबल एच आर ए आ गया। एच आर ए। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई। चलिए फिर एक और क्वेश्चन देखते हैं, नोट डाउन कर लीजिए। चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्या, इसमें कहता है कि Shri Avnish is the employ of the company of Delhi, पचास परसेंट या चालीस परसेंट? पचास परसेंट। सैलरी इनकी कितनी है? नौ हज़ार पर मंथ है। डीए कितना है? दो सौ रुपये, दो हज़ार पर मंथ। क्या अंडर द टर्म्स है? नहीं सर। House Rent Allowance कितना है? एक हज़ार पर मंथ। रेंट पेड कितना है आपका? पंद्रह सौ पर मंथ। हो जाएगा सवाल कि नहीं हो जाएगा? सवाल हो जाएगा। चलिए कर लेते हैं फिर। तो एच आर ए कितना है इनका House Rent Allowance में? एक हज़ार गुणे क्या बारह, कितना हो गया आपका? बारह हज़ार। फिर लेस एग्जम्पशन, आइए वर्किंग बनाते हैं फिर, वर्किंग नोट। पहला क्या था? Actual H R A, actual H R A कितना है आपका? बारह हज़ार। दूसरा रेंट पेड, कितना रेंट पे किया है इन्होंने? पंद्रह सौ। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख दें rent paid minus ten percent of salary. ठीक है, तो सैलरी निकालना पड़ेगा अब। आइए सैलरी निकालते हैं। सैलरी में बेसिक सैलरी कितनी है इनकी? नौ हज़ार गुणे बारह।
नौ हज़ार गुणे बारह कितना हो जाएगा आपका एक लाख आठ हज़ार। टी एस है नहीं, nil. T A under the terms वाला नहीं है, नील हो गया। कमीशन के नाम पे भी कुछ नहीं है तो क्या हो गया, नील, यानी एक लाख आठ हज़ार रुपया। एक लाख आठ हज़ार का दस परसेंट लेंगे कितना आ जाएगा, दस हज़ार आठ सौ माइनस रेंट पेड है आपका कितना, पंद्रह सौ गुणे बारह, कितना हो गया अठारह हज़ार। अठारह हज़ार माइनस दस हज़ार आठ सौ कितना आ गया बहत्तर सौ, कितना आ गया बहत्तर सौ। ठीक है, ये हो गई पहली कंडीशन, ये हो गई दूसरी कंडीशन। अब तीसरी क्या थी, फोर्टी या फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट, यानी एक लाख आठ हज़ार का फिफ्टी परसेंट कितना आ जाएगा चौवन हज़ार, fifty percent of a salary. ठीक है बेटा, whichever is a less sir seventy two thousand ना, सेवेंटी टू क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो बारह हज़ार माइनस बहत्तर सौ, आंसर आ गया तुम्हारा चार हज़ार आठ सौ। ये हो गया तुम्हारा taxable H R A. H R A बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा? चलो अब इसके आगे, अब आप लोग एच आर ए इससे ज़्यादा कुछ नहीं है यार, ये जानो एच आर ए में इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन अब वो आपके लिए होमवर्क है। ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है, पीपीटी अभी हम आपको भेज देंगे, परेशान ना होइए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, नेक्स्ट हेडिंग देखिए ज़रा सभी लोग, नेक्स्ट हेडिंग देखिए। नेक्स्ट हेडिंग है आपकी क्या, इंटरटेनमेंट अलाउंसेस। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरटेनमेंट अलाउंसेस में मैंने आपको बताया था कि अगर आपका जो एम्प्लॉई है, अगर जो आपका क्या है बेटा, एम्प्लॉई है, और एम्प्लॉई अगर गवर्नमेंटेड है, अगर एम्प्लॉई क्या है आपका, गवर्नमेंटेड है, तो ही हम एग्जम्पशन की कैलकुलेशन करेंगे। लेकिन अगर गवर्नमेंट, अगर एम्प्लॉय क्या है आपका, नॉन गवर्नमेंट है, मतलब प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहा है, तो उसको जितना भी इंटरटेनमेंट अलाउंसेस मिलेगा वो फुल्ली क्या होगा, टैक्सेबल होगा। फुल्ली क्या होगा बेटा जी, टैक्सेबल होगा। बात समझ में आ गई? यानी अगर किसी प्राइवेट एम्प्लॉइयों को, किसी प्राइवेट एम्प्लॉय को मनोरंजन भत्ता मिल रहा है तो वो पूर्णतः क्या होगा, कर योग्य होगा। और अगर गवर्नमेंटेड एम्प्लॉय है तो फिर एग्जम्पशन है, और वो एग्जम्पशन है अंडर सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 में, अंडर सेक्शन 16 सब सेक्शन क्या 2 में। अब वो एग्जम्पशन है क्या सर, आओ देखते हैं।
तीन बातें। कितनी बातें बेटा? तीन बातें। पहला, actual entertainment allowances, actual entertainment allowances, ठीक है। दूसरा, ट्वेंटी परसेंट ऑफ, एक शब्द लिख रहा हूं मैं, क्या लिखा मैंने? ट्वेंटी परसेंट ऑफ क्या? बेसिक। शब्द क्या लिखा मैंने? बेसिक सैलरी, बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। मतलब जब आप, जैसे आप एचआरए की सैलरी निकालते थे, यहाँ पे भी आप एंटरटेनमेंट की सैलरी निकालेंगे, लेकिन उस सैलरी में सिर्फ और सिर्फ क्या शामिल करेंगे आप? बेसिक, बाकी कुछ नहीं शामिल करेंगे, ना तो डीए, ना तो डीएस, ना ही कुछ भी, सिर्फ क्या शामिल करेंगे? बेसिक सैलरी। बात समझ में आ गई। और तीसरा पॉइंट है आपका मैक्सिमम लिमिट। क्या लिखा है बेटा मैंने? मैक्सिमम लिमिट, यानी इंटरटेनमेंट अलाउंसेस में पाँच हज़ार से ज़्यादा छूट नहीं मिलेगी। अब इन तीनों में जो कम होगा, विच एवर इज लेस, वो एग्जेम्प्ट होगा। विच एवर इज लेस, वो क्या होगा आपका? एग्जेम्प्ट होगा। ठीक है बेटा, तीनों कंडीशन समझ में आ गई। अभी देखो क्वेश्चन करेंगे तो और समझ में आएगा। क्या कहता है आपका? एक्चुअल इंटरटेनमेंट अलाउंसेस जो आपको रिसीव हुआ है माइनस, और दूसरा कंडीशन क्या है आपका? Twenty percent of basic salary. दूसरा पॉइंट क्या कहता है आपका? Twenty percent of basic salary. और तीसरा पॉइंट है आपका क्या? मैक्सिमम लिमिट आपका कितना है? पाँच हज़ार। तो चलिए फिर क्वेश्चन करते हैं एक, आइए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि mister Vipul appointed a company, क्या शब्द लिखा है? अपॉइंटेड अ कंपनी, ठीक है। तो अगर ये कंपनी में अपॉइंट हैं तो क्या ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं? नॉन गवर्नमेंट है, तो इनको तो पूरा देना पड़ेगा, है ना। फिर कहता है कि एक जुलाई दो हज़ार तेरह पे स्केल इनका कितना है? सात हज़ार दो सौ से स्टार्ट है, दो सौ तक, दो सौ हर साल क्या होगा? इंक्रीमेंट होगा, और कब तक? दस हज़ार तक। फिर आगे क्वेश्चन कहता है he receive fifty percent salary of the dearness allowances, यानी जो इनकी सैलरी है उसका ये पचास परसेंट क्या रिसीव करते हैं? डीए रिसीव करते हैं। सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस कितना परसेंट है इनका? Twenty percent of the salary है। फिर House Rent Allowances कितना है इनका? दो हज़ार पर मंथ है। और फिर रेंट पेड कितना है इनका? पंद्रह सौ। आपसे क्वेश्चन कहता है कंप्यूट द ग्रॉस सैलरी।
Compute the gross salary. Question समझ में आया कि नहीं आया? क्वेश्चन समझ में आ गया? यानी आपको ग्रॉस सैलरी निकालना है। अगर आपको याद हो तो ग्रॉस सैलरी को निकालने के लिए मैंने आपको एक स्टैंडर्ड नोट करवाया था, एक फॉर्मेट नोट करवाया था। ये रहा, ये फॉर्मेट नोट करवाया था मैंने आपको। Basic salary, bonus, commission, arrear, DA, city compensatory, all taxable allowances. Sir कब पढ़ाया था आपने? अरे प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया है भाई, आपने नहीं पढ़ा? अरे सर भुला गए हम। कोई बात नहीं, प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ पे जाके पढ़ो, ठीक है, फिर आगे कंटिन्यू करो। चलो अभी फ़िलहाल क्वेश्चन देखो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या निकालना पड़ेगा, इनका पे स्केल निकालना पड़ेगा। और अगर आपको याद हो तो पे स्केल निकालना भी मैंने आपको सिखाया है। सर पे स्केल निकालना भी आपने सिखाया है, ये देखो मेरे पास तो प्रूफ है भाई, डिजिटल इंडिया है तो प्रूफ लेकर चलना पड़ता है। मेरे पास प्रूफ है, मैंने पे स्केल निकालना सिखाया है, ठीक है। चलो आपने नहीं पढ़ा तो आप जाके ज़रूर पढ़ो, ठीक है। आओ सबसे पहले हम यहाँ पे पे स्केल निकालते हैं, सुनते रहो, खाली देखते रहो। आप ज्वाइन कब हुए थे? 1 जुलाई 2013 में। आपकी सैलरी कितनी थी? 7200। एक साल कब ख़त्म होगा आपका? साल कब ख़त्म होगा? 30 जून 2014 को। भाई एक साल तभी तो ख़त्म होगा, ठीक है। मतलब 1 जुलाई 2013 से लेकर 30 जून 2014 तक आप 7200 पाते थे। लेकिन फिर 1 जुलाई 2014 से लेकर 30 जून 2015 तक आपकी सैलरी हो गई 7400 रुपया। फिर 15 और 16 में आपकी सैलरी हो गई कितना? 7600 रुपया। दो दो सौ बढ़ रहा है ना बेटा। फिर 16 और 17 में आपकी सैलरी हो गई 7800 रुपया। कितनी हो गई? 7800 रुपया। फिर 17 और 18 में आपकी सैलरी कितनी हो गई? 8000। फिर 18 और 19 में आपकी सैलरी कितनी हो गई? 8200। फिर 19 और 20 में आपकी सैलरी कितनी हो गई? सर कब तक चलना है, हम तो थक गए। अरे कब तक चलना है? आपका असेसमेंट ईयर 2024-2025 है, आपका असेसमेंट ईयर क्या है? 2024-2025। तो आपको जो कैलकुलेशन करनी है वो 23 और 24 की करनी है ना, अभी तो आप 19 और 20 पे पहुंचे हो। आओ आगे बढ़ो। फिर यहाँ पे क्या हो गया भाई, 20 कितना हो गया भाई, 8600, और ये क्या हो गया आपका 21, फिर 21 और ये क्या हो गया आपका 22, कितना हो जाएगा भाई 8800। फिर हो जाएगा यहाँ पे क्या 22 और 23, कितना 9000। लेकिन अब सवाल ये उठता है क्योंकि अब ध्यान से देखो यहाँ पे भी 22 है और यहाँ पे भी क्या है 22 है। ज़रा फिर से मंथ की कैलकुलेशन देखो, यहाँ पे क्या है 30 जून तक है ये 22, और आप डाटा उठा कब रहे हो, 1 अप्रैल 2022, 22 वाला उठा रहे हो कि 23 वाला उठा रहे हो? आपको 23-24 चाहिए ना, आपको क्या चाहिए 23-24, तो 22 से तो आपको मतलब ही नहीं है अभी, अभी एक साल और बढ़ना है आपको। आपको क्या करना है, एक साल और बढ़ना है। आइए बढ़िए, क्या हो जाएगा अब 24, 23 और 24, 23 और क्या आपका 24, ठीक है, 23 और 24, और यहाँ पे कितना हो जाएगा 9200। और 23 और 24 कब से उठाना है, 1 अप्रैल 2023, 1 अप्रैल 2023, ख़त्म कब करना है, 31 मार्च 2024। यही तो कहानी है। तो अब देखिए ये कब तक है, ये 30 जून तक है। ये कब तक है आपका, 30 जून 2023। यानी कहने का मतलब ये है अप्रैल मई जून, अप्रैल मई जून आप कितना सैलरी पाए थे, 9000 पाए थे, यानी 9000 गुणे क्या हो गया 3। अब बाकी महीना आप क्या पाए, 9200 पाए, यानी 9200 गुणे क्या हो जाएगा, 9 हो जाएगा। टोटल 12 महीना का सैलरी निकालना है ना, तो आपका बेसिक सैलरी कितना निकल के आ गया ज़रा बताएंगे, 9000 गुणे 3 यानी कितना हो गया आपका 2700, माफ करिएगा 27,000, और यहाँ पे कितना हो गया 9200 गुणे 9 कितना हो गया 82,800। तो टोटल आपका बेसिक सैलरी कितना निकल के आ गया, one lakh ninety eight hundred, one lakh ninety eight hundred, ये आ गया आपका बेसिक सैलरी। ठीक, अब बेसिक सैलरी के बाद आगे क्या क्या दिया है आपको, डीए दिया है। आइए डीए भी निकालते हैं। तो डीए कितना दिया है आपको ज़रा बताएंगे। डीए कहता है सर 50, क्या कितना कहता है, 50% ऑफ सैलरी।
तो ये हो गया आपका बेसिक सैलरी, ठीक है। तो डीए क्या कह रहा है भैया, फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी। तो फिफ्टी परसेंट किसका, ये रहा one nine eight double zero, इसका फिफ्टी परसेंट कितना आ गया, चौवन नौ सौ। फिर डीए के बाद अगला पॉइंट क्या है आपका, डीए हो गया, डीए के बाद क्या है, सीसीए, ये भी फुल्ली टैक्सेबल है, यानी city compensatory allowances, twenty percent of salary, यानी ट्वेंटी परसेंट ऑफ क्या, one zero eight double zero, one zero, one zero nine eight double zero का बीस परसेंट कितना आ गया, टू वन नाइन सिक्स जीरो। फिर सीसीए के बाद क्या है, house rent allowances, house rent allowances कितना है आपका, कहता है दो हज़ार पर मंथ, तो दो हज़ार गुणे बारह करेंगे, दो हज़ार गुणे क्या करेंगे बारह, कितना आ गया चौबीस हज़ार ना, कितना आ गया आपका चौबीस हज़ार। अब इसमें से एग्जम्पशन माइनस करिए। अब एग्जम्पशन के लिए क्या बनाना पड़ेगा, वर्किंग नोट। एग्जम्पशन के लिए क्या बनाना पड़ेगा, वर्किंग नोट। फिर से वही चार पॉइंट याद रखिए। पहला क्या था आपका, बेसिक, बेसिक सैलरी। दूसरा क्या था, डीए, वो भी अंडर द टर्म्स वाला। फिर क्या था, डीएस। फिर क्या था आपका, बोनस, वो भी कौन सा, फिक्स परसेंटेज वाला। तो बेसिक सैलरी तो पता ही है हमको कितना, one lakh ninety eight hundred, one lakh ninety eight hundred. क्या डीएस पता है, डीए पता है? डीए पता तो है सर, लेकिन ये क्या अंडर द टर्म्स दिया है? जरा बताइए मुझे, क्या ये आपको अंडर द टर्म्स दिया है? जब नहीं दिया है तो क्या इसकी कैलकुलेशन आप यहाँ पे करेंगे? नहीं करेंगे। क्या डीएस दिया है? नहीं दिया है। क्या बोनस दिया है? फिक्स परसेंटेज वाला कमीशन दिया है क्या? चेक कर लो, कहीं पे दिया हो तो। आ, नहीं दिया है सर, नहीं दिया है, तो ये भी क्या हो जाएगा, नील हो जाएगा। तो बेसिक सैलरी या मतलब total salary for H R A कितना आ गया, ये लीजिए, इसका कितना परसेंट, पहले दस परसेंट बताइए, और ये रह कहाँ रहे हैं ये बताइए, कहाँ रह रहे हैं पता नहीं। तो अगर कहाँ रह रहे हैं पता नहीं तो फिर ऑलवेज अज्यूम करिए फोर्टी परसेंट, ऑलवेज अज्यूम करिए क्या, फोर्टी परसेंट। दस हज़ार नौ सौ अस्सी, Four three nine zero zero. चलिए, पहला रूल क्या था? Actual H R A. Actual H R A कितना है आपका? चौबीस हज़ार। एक्चुअल एच आर ए कितना है आपका? चौबीस हज़ार। दूसरा क्या था? Rent paid minus ten percent of salary. Rent paid कितना किया है इन्होंने? पंद्रह सौ पर मंथ ना, पंद्रह सौ पर मंथ। पंद्रह सौ गुणे बारह, पंद्रह सौ गुणे क्या आपका बारह, अठारह हज़ार माइनस दस हज़ार नौ सौ अस्सी। तीसरी कंडीशन फोर्टी परसेंट लेंगे तो कितना आ जाएगा? तिरालीस नौ सौ बीस। बताइए इन तीनों में सबसे कम का क्या है? इन तीनों में सबसे कम क्या है? अठारह हज़ार माइनस दस हज़ार नौ सौ अस्सी, ये आ गया सात हज़ार बीस और ये हो गया तिरालीस नौ सौ बीस। बेटा आंसर कितना आ गया? सात, सात हज़ार बीस। यही सात हज़ार बीस यहाँ पे क्या कर दीजिए, लिख दीजिए सात हज़ार बीस। ठीक, चौबीस हज़ार माइनस सात हज़ार बीस कितना आ गया? सोलह हज़ार नौ सौ अस्सी। एच आर ए भी आपने यहाँ पे क्या कर दिया, लिख दिया। अब इन सबको आप क्या कर लीजिए, जोड़ दीजिए, आपका क्या निकल के आ जाएगा, ग्रॉस सैलरी आ जाएगा। ठीक है बेटा, नोट डाउन करेंगे कितना, one zero nine eight double zero plus seven five four nine double zero plus तीस नौ सौ अस्सी नौ सौ साठ plus one six nine eight zero, ये आ गया आपका दो लाख छत्तीस सौ चालीस। एक बार फिर से जोड़ लीजिएगा, सही है। तो ये निकल के आ गया आपका क्या, ग्रॉस सैलरी निकल के आ गया भैया। ठीक है, तो जब ग्रॉस सैलरी की बात करेगा तो आपको सब कैलकुलेट करना पड़ेगा, ये जानिए। incometax अगर आपने स्टार्टिंग से नहीं पढ़ा है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपने incometax का एक भी लेक्चर मिस किया तो फिर incometax नहीं आने वाला है, क्योंकि पिछला वाला पॉइंट अगले वाले पॉइंट से रिलेटेड होगा, ये आप जान के चलिए। ठीक है बेटा, तो चलो फिर आज के लिए फ़िलहाल इतना ही हम रखते हैं और अगली क्लास में मिलेंगे जिसमें हम आपको बाकी सारी अन्य चीज़ें भी बताएंगे। ख्याल रखिए आप सभी अपना, कोई भी समस्या रहे तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी मिलेंगे, जय महादेव, अगली क्लास में।